हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। दोस्तों, अगर आपको चाहिए मेरी तरह खूबसूरत काले लंबे घने बाल, तो आज का ये देसी नुस्खा ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, आपको बहुत पसंद आएगा। आपके बाल इससे बहुत ही खूबसूरत हो जाएंगे दोस्तों, बिल्कुल मेरे बालों की तरह, जस्ट लाइक मेरे बालों का हेयर सीक्रेट्स मैं आपको बता रही हूँ। तो दोस्तों, आज का नुस्खा बनाने के लिए, आज का ये देसी होम रेमेडी बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको चाहिए होगा प्याज, यानी कि अनियन। हर घर में होता है दोस्तों, प्याज के बिना तो घर का काम ही नहीं हो सकता है, किचन का काम ही नहीं हो सकता है दोस्तों। हर सब्जी में, हर जो भी रेसिपीज़ डिशेस बनाती हैं, ऑलमोस्ट प्याज का इस्तेमाल किया ही जाता है दोस्तों। बहुत सारे इसके बेनिफिट्स होते हैं हेल्थ के लेकर के भी। उसी प्रकार दोस्तों हमारे बालों के लिए भी प्याज के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं। हमारे बालों को ये ये जो है, जो ग्रोथ है, बालों की ग्रोथ को बहुत ही ज़्यादा प्रमोट करता है, हमारे हेयर फॉल्स को स्टॉप करता है, हमारे बालों को नरिश्ड करता है दोस्तों, और हमारे बाल इससे बहुत ही ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत हो जाते हैं। तो आज के नुस्खे नुस्खे को लिए क्या करना है, आपको एक प्याज लेना है और प्याज को आपको उल्टे डायरेक्शन में इस तरीके से काटना है, और ये जो पूँछ वाला पार्ट होता है उसको नहीं काटना है। जिधर से बाल वगैरह जैसे रेसे जैसा निकलता है ना, उधर से नहीं काटना है आपको, ऊपर साइड से आपको काटना है, क्योंकि इसको हम इस तरीके से कद्दूकस करेंगे। इसका हमें रस निकालना है दोस्तों, जूस निकालना है हमें अनियन का। अनियन का जूस हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है दोस्तों। आप जानते हैं कि मार्केट में जो प्याज के जो बहुत ज़्यादा महंगे महंगे प्रोडक्ट्स आते हैं बालों से लेकर के, अगर आप अनियन शैम्पू ख़रीदने जाओ या फिर आप अनियन के कोई भी ऑयल ख़रीदने जाते हो दोस्तों, तो बहुत ही ज़्यादा महंगे होते हैं। लेकिन दोस्तों आप प्याज के जो है नुस्खे घर पे बना सकते हो, घर पे प्याज का तेल बना सकते हो, प्याज का शैम्पू बना सकते हो, जो कि आपको बालों को बिना किसी नुकसान के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। तो इस तरीके से आपको बहुत ही अच्छे से इसको कद्दूकस करके इसका हमें रस निकालना है। रस के लिए आपको क्या करना है, एक स्ट्रेनर लेना है, यानी एक चाय छन्नी लेनी है आपको, और उसमें आपको ये जो कद्दूकस किया हुआ हमने निकाला है इसको उसके अंदर डाल करके और इसको प्रेस करते हुए चम्मच की मदद से इस तरह से जब प्रेस करोगे तो बहुत सारा ढेर सारा इसका जो है जूस निकल करके बाहर आएगा, और यही जूस हमारे बालों को फ़ायदा पहुंचाएगा, हमारे स्कैल्प को बहुत ही ज़्यादा मजबूत करेगा, स्ट्रॉन्ग करेगा, जिससे हेयर फॉल्स रुकेगा और हमारे बालों को बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा जो है प्याज का जो है रस निकल गया है दोस्तों। प्याज का रस थोड़ा सा तीखी गंध का होता है, जो कि आपको समटाइम्स हेडेक वगैरह भी दे सकता है, इसलिए कोशिश करें कि अगर आपको हेडेक वगैरह है तो इसको अवॉइड करें। अगर आपको नहीं होता है तो आप इसको लगाएं दोस्तों, और शैम्पू करने के दो घंटे पहले ही आपको लगाना है। तो प्याज के रस में आपको एक सामग्री जो है ऐड करनी है, ये है हमारा नींबू। यानी नींबू कहने का मतलब होता है विटामिन सी का खादान होता है दोस्तों। भरपूर मात्रा में नींबू में पाया जाता है विटामिन सी, यानी कि जो विटामिन सी होता है हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा मजबूत करता है, हमारे बालों में जो खोई हुई चमक है उसको लेकर के आता है वापस। और उसके साथ साथ ही दोस्तों हमारे बालों से डैंड्रफ वगैरह की समस्याओं को भी दूर करता है, स्कैल्प को क्लीन करने में हेल्प करता है, हमारे स्कैल्प को मजबूत करता है। अगर इन्फेक्शंस वगैरह भी हो जाते हैं समटाइम्स स्कैल्प में तो उसको भी ये दूर करता है नींबू का रस। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, काफ़ी अच्छे से इसको नींबू को डाल करके काफ़ी अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर देना है और ये आपका बहुत ही ज़बरदस्त अनियन जूस आपके बालों में लगाने के लिए रेडी हो चुका है। तो आपको इसको किस तरीके से लगाना है, इसको आपको स्कैल्प पे लगाना है। स्कैल्प पे लगाने का बहुत सारा तरीका हो सकता है। आप फिंगर टिप की मदद से लगा सकते हैं, कॉटन बॉल्स की मदद से लगा सकते हैं, स्प्रे करके लगा सकते हैं या फिर ड्रॉपर की मदद से भी लगा सकते हैं दोस्तों। तो जो भी तरीका आपको सही लगे उसी तरीके से आपको अच्छे से लगाना है पूरे बालों में, स्कैल्प के साथ आपको पूरे बालों पे लगाना है इस तरीके से। मतलब ये नहीं कि हल्का हल्का लगा लेना है, बढ़िया सा जो डीप होता है ना, डीप मसाज करें, जैसे कि आप ऑयल लगाते हैं सेम सेम वैसे लगाना है। और नहाने के दो घंटे के पहले आपको अच्छे से लगाएं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ज़्यादा तीखी गंध पसंद नहीं है तो ज़्यादा देर रखना नहीं चाहते हैं, तो आप 10 से 15 मिनट लगा करके भी इसको वॉश कर सकते हैं। लेकिन मैक्सिमम आपको दो घंटे तो रखने ही रखने हैं दोस्तों। रखने के बाद 10-15 मिनट मालिश करें अपने बालों को, उसके बाद शैम्पू कर ले। शैम्पू के लिए मैं हमेशा मैं जो शैम्पू यूज़ करती हूँ उसको रिकमेंड करती हूँ, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होता है और उसको जो है वीडियो में भी मैं टैग करके रखती हूँ, तो वो भी यूज़ कर सकते हैं आप। इससे हेयर फॉल्स बहुत ही कम होगा, बाल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से वॉश करने के बाद काफ़ी अच्छे से इसको दोस्तों ड्राई कर लेना है और पहले बार के इस्तेमाल से आपको बेहद फ़र्क नज़र आएगा। महीने भर इसको लगा के देखिए, आपको इतना ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा कि आप खुद पे यकीन नहीं करोगे कि आप मेरे बाल पहले और अब में इतना ज़्यादा फ़र्क कैसे आ सकता है दोस्तों। तो इस तरीके से आपको काफ़ी अच्छे से जो है शैम्पू करने के बाद बाल को ड्राई कर ले और उसके बाद आप अपने बालों में देख सकते हैं चमक आपकी वापस आ चुकी होगी दोस्तों। इस तरीके से मेरे बाल आप देख सकते हैं कितना सुंदर और खूबसूरत लग रहा है ना। मुझे बहुत पसंद है मेरे बाल, क्योंकि मैं बहुत इसकी अच्छे से देखभाल करती हूँ, हर डी I Y ज़रूर ट्राई करती हूँ और सभी के सभी डी I wise घरेलू वाले होते हैं, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के यूज़ करती हूँ, बिना किसी प्रोडक्ट्स के यूज़ करती हूँ। और घर के सभी नुस्खे हमेशा अच्छे होते हैं, चाहे फेस के लिए हो या फिर आपके बालों के लिए हो। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है ना मेरा बाल। तो आप भी ऐसे सुंदर और खूबसूरत बाल पाना चाहते हैं तो हर नुस्खा ज़रूर ट्राई करें, ख़ास तौर पे इस तरीके का जो भी मैं आपको अच्छे से शेयर करती हूँ, बताती हूँ दोस्तों, बहुत ही फ़ायदा करता है। आपके बालों का टूटना झड़ना रुक जाएगा, बाल बहुत ही सुंदर लॉन्ग घने काले घने सो बोल सकते सुंदर हो जाएंगे दोस्तों। तो आप भी ट्राई करिए दोस्तों और हमें कमेंट्स करके अपने अनुभव ज़रूर शेयर कर सकते हैं। और जब भी हर सोशल मीडिया पे मुझे फॉलो कीजिए, लिंक सबके मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डालती हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.